ओम प्रभु की जेहो सभी वहरी बगतों ने रादे रादे जैस्री कृष्णा राम राम सा निरजला एकादसी रे पावन परवपर आप सभी ने राम राम ओम नम भगवते वाशू देवाई सजनों हम सभी का बहुत एक पवित्र त्योहार आ राए है निरजला एकादसी और हर हिंदू को हर सनातन धरम मानने वाले को ये त्योहार ये वरत करना बहुत अनिवार्य है और ये वरत बहुत पुराना वरत है एक समय की बात है मैं आपको थोड़ा सा महाभरत काल में लिजाना साता हूँ पास पांडू हुए सबसे बड़े युदिष्टिर जी अरजुन जी, भीम जी, सहदेव जी, नकूल जी ये सभी एकादसी का वरत रखते थे और आप सभी को पता है कि भीम सहन जी थे उनको भूख बहुत ज़्यादा लगती थी इसलिए वो ये वरत रख नहीं सकते थे एक समय की बात है महर इसी वेदव व्याज जी माराज पांडव दर्बार में पदा रे वेदव व्याज जी माराज पदा रे उस समय सभी ने गुरुदेव की पूजा अरशना की भीम जी ने भी उनकी पूजा अरशना करके उनके सामने हाथ जोड़ कर बोले हे गुरुदेव मेरा आपसे आज एक प्रशन है और मैं आपके स्रिश्रनों में सिस जुका कर एक मैं आपको प्रशन पूछना साहता हूं तो महर इसी विदेव व्याजी ने हंचकर जवाब दिया कि बोले हे भीम बताओ आपकोंचा प्रशन पूछना साहते हो तो भीम जी बोले हे गुरुदेव मेरे स्यारों भाई युदिष्टर जी अरजुन जी सेहदेव जी नकूल जी ये सभी एकादसी का वरत रखते हैं और मेरी माता स्री माता कुंता भी एकादसी का वरत रखती हैं और महाराणी द्रॉपदी भी एकादसी का वरत रखती हैं प्रंतु मैं एकादसी का वरत रख नहीं सकता हूँ क्योंकि मेरे भूग की जो जट्रा अगनी है पेट की जट्रा अगनी वो बहुत तेज हैं इसलिए मैं ये वरत रख नहीं सकता हूँ और मैंने मापुरुसों से ये सुना है कि जो एकादसी का वरत नहीं रखता है उसको नरक में जाना पड़ता है तो हे गुरुदेम आप मुझे कोई ऐसा रास्ता दिखाए जिससे मुझे ये फल भी मिल जाए और मैं नरक में जाने से भी बस जाओ जब भीम जी का ये प्रशन सुना तो मैरी शिवेदव्या जी बोले कि हे भीम सेन तुमने जगत हित के लिए बहुत अच्छा प्रशन किया है इसका मैं तुझे उपया भी बताता हूँ वरस में सौबिस एकादसी आती है अगर हे भीम सेन तुम सौबिस एकादसी नहीं कर सको तो सिरफ अगर एक एकादसी निरजला एकादसी कर लो तो भी आपको वो ही कवो ही फल मिल जाएगा तो भीम जी बोले कि हे गुरुदेव वो एकादसी कब आती है इस पर मुश्करा कर बोले मेरी शिवेद व्याजी बोले है पुत्र जैष्ट सुकल एकादसी आती है उसको निरजला एकादसी कहते हैं जैसा इसका नाम है वैसा काम है निरजला इस दिन जल का सेवन नहीं करना साइए दश्मी की रात्री से द्वारदसी की बोर तक जल का सेवन नहीं करना साइए यही है निरजला एकादसी और इस दिन है भीमसेन निरजला एकादसी के दिन सुबे ब्रह्म मौर्त में जागरत होकर सनान करके भगवान विश्णु की पूजा आरशना करना बहुत अनिवार्य है भगवान विष्णु की पूजा करे भगवान विष्णु का ध्यान लगाए भगवान स्री कृष्ण का सुमिरन करे और पूरे दिन हरी सुमिरन में लगे रहे और दिन में सैया पर सैयन न करे और उस दिन बोजन भी न करे और जब संध्या विला हो जाए तो संध्या के समय बैट कर प्रभू का जागरन करे प्रभू का किर्तन करे प्रभू का सुमिरन करे इसे बहुत फल मिलता है फिर जब द्वार्दसी के दिन सुबे के समय ब्रह्म अगवान को भोग लगाकर उपवास को खोले तो बहुत पुन्य मिलता है और सनान करे तो सुबह ब्रह्म मौर्त में जागरत होकर सनान करे अगर नदी पास में है तो कोई पवित्र नदी में सनान करे अगर नदी पास में नहीं है तो गंगा जल जांपर अपन सनान कर रहे हैं उस पाणी में थोड़ा सा गंगा जल मिला कर सनान करें तो भी बहुत पुन्य मिलता है पूरा दिन भगती में बिताए इसी में आनन्द है ये प्रशन भीम जी ने किया अपने लिए किया और उनके बाद अगर ये देखा जाये तो उन्होंने जगत के लिए किया अपने को भी इसी प्रकार निरजला एकादसी का वरत करना साइए भगवान की पूजा करनी साइए भगवान की अरशना करनी साइए गव माता की सेवा करनी साइए संतों की सेवा करनी साइए ब्रामनों की सेवा करनी साइए अपने माता पिता का आशिरवाद लेना साइए और सरी जागरन करे प्रभू के स्रढ़ वत्रों में रहे यही मन में रखे मैं प्रभू का रहुआ नियों ड्राइचek अगर हो सके तो एक जल से भरकर पानी का मटका, कपड़े से ढखकर थोड़ा सा उसके उपर सोना लगा कर वो ब्रामनों को दान करे इससे बहुत फल मिलता है अगर नहो सके तो गायों को गुड़ खिलाए और भगवान का किर्तन करे यह मारे को बहुत पुर्णिय मिलता है आप सभी से मेरा यही निवीदन है स्रीक्रिशना संगीत सेनल की ओर से आप सभी को निरिजला एकादसी पावन पर उपर जैसरी क्रिशना आप सभी तन मन से पूरा मन सांत करके भगवान विश्णु की आरादना करें निरिजला एकादसी का वरत करें जिस परकार भीम सेन जी को फल मिला उसी परकार अपन को भी मिलेगा अपन सिर्फ परभू के बन कर इस वरत का पालन करें आप सभी को जैस्री कृष्णा एक बार आप सभी बोल दीजी रादे रादे